शोहरत, कोई भी इस खून के सैलाब को रोक नहीं सका। पूरा अंडरवर्ल्ड एक हो गया।
rocking star yash की नई फिल्म toxic की शूटिंग तेजी से चल रही है। इस प्रोजेक्ट में देश विदेश के कई कलाकार शामिल हो रहे हैं। हालांकि अभी तक आधिकारिक रूप से ज्यादा जानकारी नहीं दी गई है, लेकिन कई दिलचस्प बातें सामने आ रही हैं। यश और उनकी टीम इस फिल्म को बड़े पैमाने पर ला रही है। बेंगलुरु के एचएमटी फैक्ट्री परिसर में एक ये, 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 में एक भव्य सेट तैयार किया गया है, जहां toxic की शूटिंग हो रही है। इस फिल्म को यश और वेंकट कोननांकी मिलकर बना रहे हैं, जिसमें हॉलीवुड के तकनीशियन और कलाकार भी शामिल हैं। अब तक पंद्रह दिनों की शूटिंग पूरी हो चुकी है। toxic को यूरोपीय भाषाओं में डब कर रिलीज करने की योजना है, जिसके लिए ब्रिटिश कलाकारों को भी शामिल किया जा रहा है। ये कलाकार धीरे-धीरे बेंगलुरु पहुंच रहे हैं और शूटिंग में हिस्सा ले रहे हैं। यश का नया लुक भी सोशल मीडिया पर खूब वायरल हो रहा है। अमेरिकी अभिनेता अक्षय ओबेरॉय भी इस फिल्म का हिस्सा हैं। उन्होंने अपने सोशल मीडिया पोस्ट के जरिए इसकी जानकारी दी है। इसके अलावा तमिल अभिनेत्री नयनतारा भी इस फिल्म में महत्वपूर्ण भूमिका निभा रही हैं। उन्होंने पहले शेड्यूल की शूटिंग पूरी कर ली है और अब दूसरे शेड्यूल के लिए वापस बेंगलुरु लौट आई हैं। बॉलीवुड अभिनेत्री तारा सुतारिया भी अब इस फिल्म का हिस्सा बन गई हैं। उन्होंने अपने सोशल मीडिया पोस्ट में इसके संकेत दिए हैं। ब्रिटिश अभिनेता डैरेल डिसिल्वा भी फिल्म में मुख्य विलन के रूप में दिखाई देंगे। toxic का बजट करीब 200 करोड़ रुपए है और इसमें हॉलीवुड के तकनीशियंस जे डी आ जे पेरी और स्टीव ग्रिफिन भी सहयोग कर रहे हैं। फिल्म की सिनेमैटोग्राफी राजीव रवि कर रहे हैं। यह फिल्म साठ सत्तर के दशक की Drug Mafia की कहानी पर आधारित है, जिसमें यश एक बार फिर से गैंगस्टर की भूमिका में नजर आएंगे। इसे 10 अप्रैल 2025 को रिलीज करने की योजना बनाई गई है।